Hey guys, welcome back to our own YouTube channel civil technical. तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कंक्रीट मिक्सचर के स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो इन जनरल जितने भी हमारे रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स होते हैं, मतलब कहीं पे अगर छोटा मोटा घर बन रहा होता है तो वहाँ पे इन जनरल हम लोग कंक्रीट मिक्सचर, ये वाला मिक्सचर आपने देखा होगा कि इसको लाया जाता है जब हमारा कास्टिंग का काम चल रहा होता है। इसको लाने का पर्पस ये होता है दोस्तों कि अगर आप मैनुअली अपना जो कास्टिंग का जो मटेरियल है, मतलब जो आपका कॉन्क्रीट है जिसमें सीमेंट, सैंड, एग्रीगेट, वाटर मिला के जो हमें पेस्ट तैयार करना होता है, तो अगर हम मैनुअली करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा वक्त लगता है और वो अच्छे से मिक्स नहीं होता क्योंकि क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। तो इस मशीन के हेल्प से क्या होता है कि हमारा मिक्सिंग प्रोसेस काफ़ी फास्ट और साथ साथ काफ़ी अच्छा हो जाता है। तो इस मशीन के बारे में हमें जानना काफ़ी ज़रूरी होता है एज एन साइट इंजीनियर भी, और अगर आप इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो भी हो सकता है कि इससे क्वेश्चन पूछ दिया जाए। तो पेन एंड पेपर निकाल लो दोस्तों, मैं जो जो पॉइंट्स बताऊँगा आपको आप उसको नोट डाउन करना और याद कर लेना, आपके साइट के नॉलेज के हिसाब से भी ज़रूरी है और आगे इंटरव्यू में भी काम आ सकता है। तो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करो, बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करो, इससे आपको हमारे लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे पहले मिलते रहेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि इस मशीन को क्या कहते हैं ऑन साइट। तो जैसे मैंने आपको बताया इस मशीन को ऑन साइट कहा जाता है Concrete Mixture Machine. पहला पॉइंट हो गया दोस्तों। दूसरा होता है दोस्तों इसका ड्रम साइज़ क्या है, जो सामने आप ड्रम देख रहे हो उसका साइज़ क्या है। तो ये मार्केट में काफ़ी वेरिएंट में आता है। तो जैसे आपको 1200 लीटर वाला मिलेगा, 560 लीटर मिलता है, 480 लीटर मिलता है। बट इन जनरल जो हम साइट पे अगर हमारा रेसिडेंशियल बिल्डिंग है और वहाँ पे कंस्ट्रक्शन चल रहा है तो हम लोग 300 से लेकर 200 लीटर वाला जनरली यूज़ करते हैं, ठीक है। उसके बाद है दोस्तों कि इसकी मिक्सिंग कैपेसिटी क्या है। थर्ड पॉइंट में mixing capacity of concrete mixture machine क्या है, तो वो हो जाता है दोस्तों 7 से 10 क्यूबिक फीट हो गया। अब सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है दोस्तों कि जानना कि Concrete Mixture Machine की प्रोडक्शन रेट क्या है, मतलब ये एक घंटे में कितना कंक्रीट, मतलब जो आपका मिक्सचर तैयार हो रहा है जिसे हम कंक्रीट कह रहे हैं, सीमेंट, सैंड, एग्रीगेट और वाटर का जो पेस्ट तैयार हो रहा है, तो वो एक घंटे में कितना कंक्रीट निकाल कर देगा, ठीक है। ये डायरेक्ट आपसे पूछा जा सकता है कि Concrete Mixture Machine का प्रोडक्शन रेट क्या है। तो वैसे तो जब आप परचेस करते हो जो कंपनी होती है वो बोलती है कि ये आपको 6.8 क्यूबिक मीटर मतलब एम क्यूब कंक्रीट एक घंटे में डिलीवर करके देते हैं, मतलब निकाल कर देते हैं। बट अगर आप इसको ऑन साइट देखोगे तो ये आपको 5 एम क्यूब के हिसाब से, मतलब 5 क्यूबिक मीटर पर आवर के हिसाब से कंक्रीट बना कर देती है। मतलब एक घंटे में आप इससे 5 एम क्यूब का कास्टिंग कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट निकल कर आता है। इनफैक्ट आपके दिमाग में सवाल भी हो रहा होगा कि इसमें जो हमारा मटेरियल है सीमेंट, सैंड, एग्रीगेट और वाटर जो है उसकी जो मिक्सिंग होनी है वो हमें कितनी देर तक इस, इस मशीन के अंदर में उसको मिक्स करना है, ठीक है। क्योंकि क्या है कि अगर आप साइट पे रहोगे तो जनरली ये काम ठेका पे होता है और लेबर क्या करते हैं, फटाफट काम करने के लिए बस डाला, मिक्स हुआ या नहीं हुआ, बस वो तुरंत उसको निकाल देता है। तो हमें ये जानना ज़रूरी है कि हमारा मटेरियल इसके अंदर कितने टाइम में प्रॉपर तरीके से मिक्स हो जाता है। तो इसको प्रॉपर तरीके से मिक्स करने के लिए कम से कम आपको दो से तीन मिनट इसके अंदर मिक्सिंग करनी है, मतलब मशीन को चालू रखना है, ठीक है। आप तीन से चार मिनट भी कर सकते हो, बट मिनिमम आपका कंक्रीट पेस्ट अच्छे से तैयार हो जाए, जितने मटेरियल से वो अच्छे से मिक्स हो जाए, तो कम से कम दो से तीन मिनट आपको इस मशीन में मिक्सिंग करना है। अब कुछ स्पेसिफिकेशन इस मशीन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी जान लेते हैं। तो सबसे पहले इसका जो ड्रम स्पीड है दोस्तों, तो इसका जो ड्रम स्पीड होता है Concrete Mixture Machine का वो होता है twenty two twenty two R P M. उसके बाद अगर इसके मोटर के बारे में बात करें तो इसमें टू एच पी यानी कि two horse power single phase motor लगा रहता है। और इस मशीन का जो वेट है दोस्तों वो अराउंड 132, मतलब ऑन एन एवरेज 132 140 केजी आपको मिल जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये मशीन आपका डीजल से चलता है, ठीक है। तो अभी आपको ये जानना ज़रूरी है, तो एज एन साइट इंजीनियर दोस्तों आपको ये भी जानना होगा कि भाई इसका कंजप्शन रेट क्या है, मतलब डीज़ल एक घंटा अगर आप इस मशीन को चलाते हो तो कितना डीज़ल कंज्यूम करेगा हमारा Concrete Mixture Machine. तो इसका जो कंजप्शन रेट है दोस्तों वो है एक लीटर पर आवर। एक घंटा इस मशीन को चलाने के लिए आपको इसको एक लीटर डीज़ल प्रोवाइड करना होगा, ठीक हो गया, डीज़ल हो गया, कंजप्शन हो गया। अब बात करते हैं कि रेट क्या है। देखो अभी हमें घर बनाना है, Concrete Mixture Machine की ज़रूरत है तो हम खरीद तो नहीं लेंगे ना, हम इसको रेंट पे लेकर आते हैं। तो अलग-अलग स्टेट अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट्स पे इसके रेट अप्स एंड डाउन होते हैं, बट ऑन एन एवरेज मैं आपको बता देता हूँ कि पंद्रह सौ रुपये पर डे, पर डे के हिसाब से, अगर थोड़ा बहुत आगे पीछे भी है, पंद्रह सौ अगर सत्रह सौ के आसपास में भी है तो ठीक है, यही रेट चल रहा है, पंद्रह सौ लेकर सत्रह सौ पर डे के हिसाब से आपको Concrete Mixture Machine मिल जाएगा, ठीक हो गया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट स्पेसिफिकेशन थे आपके Concrete Mixture Machine के ऊपर में। तो इस टॉपिक से रिलेटेड और कोई डाउट है, कुछ और इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए जो मैं नहीं बता पाया, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं दोस्तों। अदरवाइज अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.